हालो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल आज मैं बनाने वाली घी की रैसिपी आप घी कैसे बनाए और जो ज्यादा कॉंटिटी में और बहुत अच्छा घी बने इसके लिए सबसे पहला इस टैप है आपका दूद को ट्रॉपर गर्म करना गर्म करने के बाद उस पर छन चनी ढाकने से अच्छी मलाई पड़ेगी और जब आप मलाई खटा कर लेते हैं दो या तीन दिन की तो आप उसको थोड़ा देर बाहर रखिए बाहर रखने के बाद खलके हाथों से चलाईए देखिए बिल्कुल बहुत अच्छी मलाई लिकल आएगी मलाई को एक ही साइ अच्छी से मैंने बनाया है अब मारी मलाई खटी हो चुकिए अब मारी मलाई खटी हो चुकिए इस मलाई को हम एक बाउल में अलग से निकालेंगे दिखिए प्रॉपर है एक एक हपते की मलाई है मैं इसे फीजर में रखती हूँ ताकि इसका कलर भी अच्छा जैसे मार्केट में मिलता येलो वैसा हाई देखिए आप देख सकते हैं मखन लिकल चुका है कितना किलियर मखन आया है इतना वाइट मखन आया है मखन लिकल गया तो इसमें जो दूद है इसको लिका लेंगे आप देख सकते हैं मैंने कितने अच्छी तरीके से इसको लिका लाए आप इसको च्छान इसके दूद को लिका हल सकते हैं जो हमारा बाद मठा बनेगा इतना मक्खन लिकलने के बाद प्रेंट्स हम एक बार फिट ट्राय करेंगे इसमें थोड़ा और मक्खन लिकल सकता है हलके हलके हाता से एक साइड रोटेशन करना है आपको देखिए हम मतानी से भी मस सकते हैं इसको देखिए जैसे मतानी आप चलाएंगे तो बचा हुआ ा जो मक्खन लिकलने के बाद आप दोवारा निकलने के Crewा मफ्री देखिए तो देखिए पनानी ऐस देखिए तो वे लिकुक्रेद को बाद आगे वांसी हिए मिकलने के बाद दौवारा बी मक्खन को गय्सक्टे करेंगे पर दिखिए शृधन के कि ऋचित् thoughts कि कि आपकी जो कडाई है उसमें नीचे एक तो किलियर बनेगा अच्छा कलर आएगा और साथ में जो लास्ट का जो बच जाता है जो राड राड होता हुपूरी कडाई को खराब पर देता है जमा देता है मकः जला हुआ मकः वह उसकी परशानी आपको नहीं होगी आप आराम से अपनी कहाई को साफ कर सकते हैं देखेगा मेरे आगे वाले वीडियो में इसी आगे वीडियो में देखेगा कितने अच्छे से महने से बनाया है नहीं हमको एक मैन ज़्यादा मेहनत करने पड़ेगी और हमार अग्जी भी इचा बन जाएगा करी बहुत होता है कि हमें ब आप देख सकते हो कितना बढ़िया कितना अच्छा बन रहा है देखिएगा फूर मिट्स के बाद आप देखिए कितना अच्छा अच्छे से बन चुका है मतलब हमें 10 मिट्स में ही आप गी बना सकते हैं और देखिए हमने जो नीबू डाला था तो इसे जो जला हुआ मक्षन है वह भी इसमें नहीं चिवक रहा है हुआ मेर था रहा है अच्छाद karşı में 10 देखिए हुआ पक्षाड से जो बना सकते हैं 10 मिट बाद आप देखेंगे हमारा गी बिल्कुल बन कर तैयार है जो मक्कन है बिल्कुल भी कडाई में नहीं चिपका है मतलब आपको महनत नहीं करने पड़ेगी कडाई साफ करने में आप देख सकते हो फिर इसी एक छनी की साहता से किसी डिब्बे में आप छान सकते हैं देखिए छानने के बाद कितना येलो कलर आ रहा है बहुत ही अच्छा गी बना देखिया मारा गी बिल्कुल छन चुका है ए आपको मैं नेक्स कडाई दिखाने जा रही हूँ देखिए कडाई बिल्कुल साफ है तो नीबू का यूज जरूर कीजेगा येलोगी बन करते है यारे दम मार्केट जैसा नीबू यूज करने से सुगन भी अच्छी आएगे गी कि आप इस चैनल पर नए है तो लाइक कीजिए सेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू